Hello friends, welcome back to Maa ka pyar swadanusar। आज हम बनाएंगे वेज मंचूरियन। इसके लिए हम सबसे पहले एक कैबेज मीडियम साइज़ का लिए, उसे अच्छी तरह से धोकर और कट कर लेंगे। आप चाहें तो हाथ से कट कर लें या फिर स्लाइसर के हेल्प से आप इसे कट कर सकते हैं। और उसमें आधा चम्मच नमक डालेंगे, इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और आधे घंटे के लिए छोड़ देंगे। आधे घंटे के बाद हम इसे चेक करेंगे। आप देख सकते हैं कैबेज ने बहुत अच्छा सा पानी छोड़ दिया। आप जब भी मंचूरियन के लिए बॉल्स बनाएं ये प्रोसेस ज़रूर करें, इसे बिल्कुल भी स्किप ना करें। कभी-कभी ऐसा होता है हम बॉल्स बनाते हैं और उसे फ्राई करने लगते हैं तो वो तेल में जाते के साथ टूट जाता है, बिखर जाता है, आपकी सारी मेहनत वेस्ट हो जाती है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि कैबेज बहुत ज़्यादा पानी छोड़ देता है। तो हम पहले ही कैबेज में से इस तरह करके और सारा पानी निकाल लेंगे। इस तरह से करने से आपके कभी भी बॉल्स ना टूटते हैं, ना तेल में बिखरेंगे और आपका जो बॉल बनेगा वो भी बहुत ज़्यादा क्रिस्पी जूसी बनेगा। तो जब भी बॉल्स बनाएं ये प्रोसेस को कभी स्किप ना करें। और उसके बाद हम एक बर्तन लेंगे, उसमें ये कैबेज डाल देंगे, सारा पानी निकाला हुआ कैबेज डालेंगे। उसके बाद हम इसमें गाजर डालेंगे। यहाँ पे मैंने दो बड़ी साइज़ की गाजर ली, उसे अच्छी तरह से धोकर छील कर और ग्रेट कर लिया है। ग्रेट भी करेंगे ना तो वो जो ग्रेटर में मोटा जो होता है उस तरफ से हम करेंगे ताकि सब्जियाँ थोड़ी मोटी-मोटी हों। पंद्रह से बीस मैंने यहाँ पे बीन्स लिए हैं, जिसे इस तरह से कट करके और डाल दिए हैं। यहाँ पे शिमला मिर्च एक मीडियम साइज़ का है। सब्जियों को कभी भी बहुत ज़्यादा बारीक ना कट करें, उससे होता है कभी-कभी फ्लेवर नहीं अच्छा आता और आपको लगेगा बिल्कुल आप आटा आटा टाइप का खा रहे हैं। सब्जियों में थोड़ा मोटा कट करेंगे ना तो उसका क्रंच बहुत अच्छा आएगा। और उसके बाद हम इसमें डालेंगे दो चम्मच चॉप किया हुआ लहसुन, एक चम्मच अदरक और हरी मिर्च अपने टेस्ट के हिसाब से डालें, नमक, लाल मिर्च, काली मिर्च और चाइनीज़ सॉल्ट यहाँ पे मैंने डाला। चाइनीज़ सॉल्ट बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहें तो डालें, स्किप भी कर सकते हैं। उसके बाद एक चम्मच सोया सॉस का, तीन चम्मच टोमेटो केचप और दो चम्मच चिल्ली सॉस का हम इसमें ऐड करेंगे। इस तरह से आप बनाएंगे ना तो आपके बॉल्स बहुत ही ज़्यादा फ्लेवरफुल और सॉफ्ट जूसी बनेंगे, ये मेरी गारंटी है। आप इस सबको बहुत अच्छी तरह से मिक्स करें और उसके बाद इसमें डालेंगे मैदा और कॉर्नफ्लोर बिल्कुल बराबर। मैं जितना मैदा लेंगे उतना ही कॉर्नफ्लोर डालेंगे और इन सब चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। और उसके बाद हम एक कढ़ाई लेंगे और उसमें तेल डालेंगे और तेल को गरम कर लेंगे। अपने हाथ से इस तरह से बॉल्स बना बना कर आप रेडी कर लें। और एक छोटा टुकड़ा डालकर हम सबसे पहले तेल में चेक करेंगे हमारा तेल अच्छी तरह से गर्म हुआ है या नहीं। आप जब भी इन बॉल्स को फ्राई करें हाई फ्लेम पर बॉल्स फ्राई हों, धीमा पे मत करिएगा, लो फ्लेम पे, उससे जो बॉल्स हैं ना वो बहुत ज़्यादा तेल एब्जॉर्ब कर लेगा। और पहले हम एक बॉल फ्राई करके देख लेते हैं। अब बिल्कुल परफेक्ट बॉल बना है। अब हम इसमें सारे बॉल्स को एक एक करके डाल लेंगे और बॉल डालें और उसके बाद तुरंत ही चम्मच ना लगाएँ, एक से दो मिनट वेट करें और साइड से हम इसमें फिर चम्मच लगाएँगे। डायरेक्ट आप इसमें चम्मच डालेंगे ना तो कभी-कभी होता है कि वो बॉल्स फटने लगते हैं या अपना शेप को लूज़ कर देते हैं, इसलिए एक से दो मिनट के बाद साइड से पहले चम्मच लगाएँ और इस तरह से घुमाते हुए सारे बॉल्स को फ्राई करें ताकि सभी का कलर बिल्कुल एक सा हो। देखिए हमारा परफेक्ट बॉल बनकर तैयार है। बिल्कुल ये क्रिस्पी भी है, क्रंची भी है। इसमें सब्जियों का टेक्सचर भी बहुत अच्छा है क्योंकि हमने सब्जियों को थोड़ा मोटा चॉप किया है। बहुत ज़्यादा बारीक करने से इस तरह का टेक्सचर नहीं आता है। आप इन छोटी-छोटी बातों को ध्यान में रखते हुए बॉल्स बनाएं। मेरी इस रेसिपी से आपको बहुत अच्छा लगेगा, आप बहुत, आपको बहुत मज़ा आएगा। चलिए अब हमारा बॉल बनकर रेडी है। आप चाहें तो आप बिल्कुल इस तरह से भी इसे खा सकते हैं। आप बच्चों की बर्थडे पार्टी वगैरह में भी इस तरह से बॉल्स बनाकर सर्व कर सकते हैं। अब हम यहाँ पे एक सॉस का मिक्सचर बनाते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पे छः चम्मच टोमेटो केचप के लिए हैं। उसके बाद हम इसमें चिली सॉस डालेंगे। मैंने यहाँ पे तीन चम्मच टोमेटो केचप, ये सॉरी चिली सॉस के डाले हैं। आप अपने टेस्ट के हिसाब से इसमें डाल सकते हैं। एक चम्मच हम इसमें डालेंगे शेज़वान सॉस का और उसके बाद कश्मीरी मिर्च एक चम्मच और पिंच ऑफ फूड कलर। ये ऑप्शनल है, मैंने जस्ट इसे अच्छा कलर देने के लिए इसमें थोड़ा सा फूड कलर डाला है। और उसके बाद वन फोर्थ कप पानी के जो है तो हम इसका एक अच्छा सा घोल बनाकर रेडी कर लेंगे। अब कढ़ाई लेंगे और उसमें तीन चम्मच तेल डालेंगे और इसे अच्छी तरह से गरम करेंगे। जब तेल बहुत अच्छी तरह से गरम हो जाएगा और उसके बाद हम उसमें डाल देंगे लहसुन चॉप किया हुआ दो चम्मच, हरी मिर्च एक चम्मच। आपका ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप हरी मिर्च डालना चाहें तो डाल सकते हैं। और उसके बाद एक चम्मच अदरक और उसके बाद हम इसमें डालेंगे बीन्स, दो से तीन बारीक की चॉप की हुई बीन्स और वन फोर्थ हिस्सा हम इसमें डालेंगे शिमला मिर्च का। और उसके बाद एक मीडियम साइज़ का प्याज फाइनली चॉप किया हुआ हम इसमें डालेंगे। और इन सब चीज़ों को डालने के बाद हम एक से दो मिनट के लिए इसे फ्राई करेंगे, ज़्यादा नहीं पकाना। और उसके बाद हम उसमें एक बड़ा चम्मच सिरका का डाल देंगे। और उसके बाद हमने जो सॉस का सारा मिक्सचर रेडी किया था ना, वो अब हम इसमें डाल देंगे। और उसके बाद हम इसमें डालेंगे एक चम्मच सोया सॉस और थोड़ा सा पानी डालेंगे और इन सब चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। लाल मिर्च पाउडर डालेंगे और उसके बाद सबको पकने के लिए छोड़ देंगे। अब यहाँ पे दूसरी तरफ हम एक फ्राई पैन लेंगे और उसमें एक चम्मच तेल डालेंगे और इस तरह से सब्जियों को मोटा कट करके यहाँ पे मैंने एक शिमला मिर्च और एक प्याज को इस तरह से क्यूब्स में कट कर लिए और इसमें दो से तीन मैंने गार्लिक भी डाला है मोटा मोटा कट करके और डालेंगे और उसको हाई फ्लेम पे फ्राई कर लेंगे। अब इसके बाद हम इसमें सॉस के तरफ आते हैं। सॉस में अच्छा बॉयल आ चुका है। अब हम इसमें एक एक करके सारे बॉल्स जो है तो डाल देंगे और उसके बाद इसे मिक्स करेंगे। इसमें स्प्रिंग अनियन डालेंगे, वाइट और ग्रीन पार्ट दोनों डालेंगे। एक चॉप की हुई हरी मिर्च डाल देंगे और इन सब चीज़ों को हम अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और उसके बाद हम देखिए हमारा बिल्कुल परफेक्ट सॉस भी रेडी है बिना कॉर्नफ्लोर स्लरी के। जब गैस ऑफ करेंगे उस टाइम हम अपनी इसमें तली हुई सब्जियां डालेंगे और इसे गर्मा गर्म एंजॉय करें अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ। आपको हमारी ये रेसिपी अच्छी लगी तो ज़रूर शेयर करिए। Thank you for watching.